हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मां भारती के गौरव पर आंच नहीं आने देंगे।
भारत माता की वंदे वंदे।
लद्दाख में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं, उनके शौर्य को पूरा देश नमन कर रहा है, श्रद्धांजलि दे रहा है।
हिन्दुस्तान को अपने जवानों पर नाज है, वो हमारी शान है, देश की जान है, तभी तो प्रधानमंत्री खुद उनके बीच पहुंचे। बिल्कुल फॉरवर्ड फ्रंट पर।
माता की भारत माता की वंदे वंदे वंदे।
चीन से तनाव की स्थिति में pm modi ने जवानों की हौसला अफजाई की। ग्यारह हजार फीट की ऊंचाई से pm modi का संदेश बेहद साफ था, देख ले चीन, अपनी इंच इंच जमीन पर आंच तक नहीं आने देगा हिन्दुस्तान। जब भी मौका मिला है प्रधानमंत्री अक्सर जवानों के बीच पहुंचे हैं, लेकिन इस बार चीन की गुस्ताखियों के बाद पीएम का लेह दौरा बेहद खास है।
लद्दाख में भारत की भूमि पर आंख उठाकर देखने वालों को करारा जवाब मिला है। भारत मित्रता निभाना जानता है तो आंख में आंख डालकर देखना और उचित जवाब देना भी जानता है।
गलवान में बीस जवानों की शहादत हुई तो चीन को भी बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा। अट्ठाईस जून को ही प्रधानमंत्री narendra modi ने मन की बात में चीन का नाम लिए बिना उसे इशारों में समझा दिया। संदेश बीजिंग तक पहुंच गया कि जो हिन्दुस्तान की तरफ आंख उठाएगा, भारत देश उसे उसकी औकात बताने में देर नहीं करेगा।
लद्दाख में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं, उनके शौर्य को पूरा देश नमन कर रहा है, श्रद्धांजलि दे रहा है। पूरा देश उनका कृतज्ञ है, उनके सामने नतमस्तक है। इन साथियों के परिवारों की तरह ही हर भारतीय इन्हें खोने का दर्द भी अनुभव कर रहा है।
तब से देश ने चीन को करारा चोट देने की कसम खा ली है। देश अब वोकल फॉर लोकल हो रहा है। हिन्दुस्तान में मेड इन china के खिलाफ जोरदार मुहिम चल पड़ी है। चीन की पुरानी, कमजोर और घटिया सोच ने उसकी बर्बादी की नींव तैयार कर दी है। हमेशा पड़ोसियों के लिए मुसीबत बनने वाले उस ड्रैगन के खिलाफ हिन्दुस्तान ने ताल ठोक दिया है।
उसकी एक पहल डिजिटल स्ट्राइक के रूप में हुई है। उनसठ चीनी ऐप पर बैन लगाया जा चुका है। खुद प्रधानमंत्री modi भी वीबो ऐप से अपना अकाउंट डिलीट कर चुके हैं।
भारत की जनता के डेटा की सुरक्षा पर कोई हम समझौता नहीं करेंगे। भारत की अखंडता, भारत की संप्रभुता, भारत की सुरक्षा, इस पर हम कोई समझौता नहीं करेंगे। और भारत के लोगों की सुरक्षा के लिए भारत डिजिटल स्ट्राइक करना भी जानता है। यह है भारत का संकल्प और साहस, यह हमें समझना चाहिए।
चीन ने मुगालते में जीना सीख लिया है। वो भूल गया है कि आज का हिंदुस्तान उन्नीस सौ बासठ वाला नहीं, ये बदल चुका है। नए भारत की ताकत का अंदाजा उसे नहीं है। अपनी सरहद की हिफाजत के लिए चौकन्ना है हिंदुस्तान।